Instagram पर Hi Hello और फिर नदी में मिला शव। ये वारदात है राजधानी Delhi के Wajirabad इलाके की, जहाँ एक स्कूल छात्र का शव यमुना नदी से बरामद किया गया है। Vishnu Yadav नाम के इस लड़के का शव नदी से बरामद होने की वजह से यह कहा जा रहा है कि डूबने से इसकी मौत हुई है। लेकिन आपका NMF News जब इस मामले की तहकीकात के लिए Wajirabad पहुँचा और पीड़ितों से मुलाकात की तो मामला कुछ और ही निकला। इस खौफनाक वारदात की शुरुआत एक सीसीटीवी फुटेज से होती है। इस सीसीटीवी फुटेज में दिख रहे दो लड़के एक पुरानी बाइक से Vishnu Yadav के घर आते हैं और फिर कुछ देर बाद विष्णु नाम का ये लड़का उन दोनों के साथ चल देता है, लेकिन फिर कभी लौट कर नहीं आता। धीरे धीरे एक दिन बीतता है, दो दिन बीतता है और फिर बरामद होता है यमुना नदी से शव।
चोट लगा है। बाय वीनू, वीनू।
देखो पैर भी उसके होना।
नमस्कार, मैं हूँ सौरभ श्रीवास्तव। इस समय हम हैं देश की राजधानी Delhi के Wajirabad इलाके में। इस इलाके में कुछ दिन पहले ही एक स्कूली छात्रा की लाश जो है नदी में मिली थी, जमुना नदी में, जिसके बाद Police की तरफ से कार्रवाई की गई। उसमें यह बताया गया Police प्रशासन की तरफ से कि छात्र की जो मौत है वो पानी में डूबने की वजह से हुई है, लेकिन परिवार जो पीड़ित का परि, पीड़ित परिवार है वो ये कह रहा है कि इसकी मौत के पीछे हत्या की गई है, उसकी मौत के पीछे कोई साजिश है। तो हम परिवार के लोगों के बीच हैं, जानने की कोशिश करते हैं कि अगर वो हत्या का आरोप लगा रहे हैं तो इसके पीछे की वजह क्या है और क्या था पूरा मामला और लड़का कब गायब हुआ, क्योंकि दो दिन गायब था, उसके बाद उसकी जो है लाश नदी में मिलती है। तो हम परिवार के पास है। सर, अपना पूरा नाम बता दें।
शिव सिंह यादव।
आप बच्चे के पिता?
पिता हैं।
क्या था पूरा मामला, कब बच्चा गायब हुआ, फिर कब उसकी बॉडी मिली, क्या है?
पूरा मतलब ये था कि संडे के दिन साढ़े तीन बजे तेरह तारीख को दो लड़के आए, उसको मोटरसाइकिल पर बैठा के और ले गए जमुना।
हम्म,
उसके बाद में जमुना में जमुना में ही वो लोग जमुना में ही डाल दिया और जमुना से वो लोग भाग गया, भाग के अपने घर आ गया।
हाँ, हम्म,
और जो है उनके जो है साथी जो है शमसुल हक, सारी की मतलब जो है पूरी जो है उन्होंने छः महीना से उसके मतलब जो है चारों तरफ़ से घेराव कर रहे थे, क्योंकि बच्चों को Hello Hi हो गया था। इसी कारण में उन्होंने उनके लड़के दोनों दानिश और छोटू मारा और उसके बाद जो है बगल में जो मुल्ला जी रहते उसको मिलाया दोनों को। और मिलाने के बाद है धीरे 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 उन्होंने बहुत जो है प्लान बनाई और वो बच्चों को जो है ले जाके है साढ़े तीन बजे शमसुल हक अपने घर में ही थे उस दिन। उन्होंने जो है इशारा करके उसको भेजा और जाके ले जाकर जमुना में जो है और दोनों लड़का जो है ले जाके मार के आ गया पानी में छोड़ के। उसका लड़के का नाम है, बड़े का नाम है जायद और छोटे का नाम है फैज।
पीड़ित परिवार का आरोप है कि इस विष्णु की जान नदी में डूबने से नहीं हुई है, बल्कि हत्या की गई है और इस हत्या की साजिश पिछले छह महीने से रची जा रही थी। मृतक विष्णु की बहन ने खुद बताया कि करीब छह महीने पहले वो उसके भाई को शमसूल हक नाम के एक शख्स के बेटे ने पीटा था और आरोप लगाया था कि विष्णु ने उनकी बेटी को Instagram पर मैसेज किया था। पीड़ित परिवार के मुताबिक इस हत्या में शमसूल हक, छोटू, जायद, फैज, दानिश ये सारे किरदार शामिल हैं, जो कथित तौर पर करीब छह महीने पहले से ही Vishnu Yadav की हत्या की साजिश रच रहे थे और तेरह जून को विष्णु का शव यमुना नदी से बरामद हुआ।
मामला पूरा शीशे की तरह साफ है। छः सात महीने पहले जो शमसुल हक है उसके बेटे ने मेरे भाई को पीटा था। आरोप ये लगाया था कि हाँ उसकी बेटी को मेरे भाई ने मैसेज भेजा था Instagram पे Hi Hello. तो जब उन्होंने उसको भेजा था तो मैं उसके घर पे जाती हूँ कि हाँ क्यों पीटा तुमने मेरे भाई को, तुम बाहर निकलो, छोटू को बाहर निकालो। तो छोटू निकलता नहीं है, उसकी माँ निकलती कहती कि हम गार्जियन हैं, हमसे बात करो, हम गार्जियन हैं, हमसे बात करो। तो मैंने कहा ठीक है, क्या बात है? कह रहे कि ऐसी ऐसी बात है, आपके भाई ने ना मेरे बेटी के फ़ोन पे Hi Hello कौन कौन करके ये तीन चार लाइन मैसेज भेजी है Instagram पे। आपका भाई मेरे बेटी को छेड़ता था, वहाँ पे हमारा पापा का पहले से जाना आना था। अगर अगर मेरा भाई उनको छेड़ता था तो उसने मेरे पापा को क्यों नहीं बोला? अभी जब बीच में वो बोल रहे हैं कि मैं गार्जियन हूँ, मुझसे बात करो, तो उस लड़के के बच्चे, मेरे भाई का भी तो गार्जियन था ना, उससे आके बात करनी चाहिए थी ना, उनसे बोलना चाहिए था ना, उनसे क्यों नहीं बोला? और मैंने जब कहा कि पहले क्यों नहीं बताया तो बोले कि मैं नहीं चाहती थी कि बच्चा पिट जाए। और जब अपने बेटों से उन्होंने हॉकी से पिटवा दिया तब उसको दर्द नहीं हुआ? और पीटने के बावजूद वो कहते हैं कि हाँ मेरे, मेरी जो है मैंने ना मेरे बेटे ने ना उसको मारा नहीं है, बस हल्का फुल्का एक आध हाथ धरा है, उसके यहाँ से खून निकल रहा था, यहाँ से हल्का हल्का खून निकल रहा था। हाँ छः सात महीने पहले की बात है ये। और उस वक्त ये जो जैद फैज है, ये दोनों इसके दोस्त नहीं होते हैं।
और जो छोटू होता है वो उसका दोस्त होता है, जो लड़की की लड़की का भाई है। पर वो लोग अ, मैंने भाई से घर पे आके पूछा, मैंने कहा तूने भेजा है? तो उसने कहा नहीं मैंने तो नहीं भेजा, मुझे मेरे पास उसकी आईडी कहाँ से आएगी। बाकायदा जो लड़की की भा-, बह-, भाई है वो मेरे भाई का दोस्त था पहले, वो खुद अक्सर उसका फ़ोन लिया करता था। अब मुझे नहीं पता है इसके पीछे क्या है, ये तो जांच का विषय है।
विष्णु की मौत की वजह डूबना बताई जा रही है, जबकि परिवार के मुताबिक जिस जगह विष्णु का शव बरामद हुआ वहां इतना पानी था ही नहीं कि डूबकर मौत हो जाए। पहले उसे मारा गया, फिर नदी में फेंक दिया गया।
अपने आप को निर्दोष दिखाने के लिए हर जगह कोशिश कर रहे हैं, पर इनका ये शीशे की तरह साफ है। जब गोताखोर ने कह दिया कि हाँ वहाँ पे इतना डूबने वाला पानी नहीं था, रात जिस सम-, शाम मेरे भाई का मतलब डूबने से मौत हुई है, उस रात को मेरे भाई गोताखोर आए ढूंढने के लिए, तो वो इधर से पूरा राउंड लगा के जाते हैं कि हाँ ब-, अंक-, बहन जी इतना पानी नहीं है कि कोई डूब सकता है, मैं चल के गया हूँ, मैं चल कर आया हूँ। दूसरा नंबर वहाँ का जो गोताखोर है ये भी बोलता है कि बहन जी अगर आपका भाई यहाँ पर होगा ना तो सुबह तक वो ऊपर आ जाएगा अगर पानी में हो, क्योंकि नीचे का जो जल स्तर है ना वो गर्म है, जिससे कि बॉडी ऊपर अपने आप ही आ जाएगी सुबह तक अगर डूबा होगा तो।
डूबा होगा, डूबा होगा।
तो हम सोचते हैं ठीक है, पर सुबह तक वेट करते हैं, कुछ नहीं मिलता है हमें बॉडी। फिर वहाँ के स्थानीय लोग आना शुरू क-, होते हैं। स्थानीय लोग, एक वह व्यक्ति मिलता है हमें जिसने उसको डूबते हुए देखा था, तो डूबते हुए जो व्यक्ति देखता है वो आके बता देता है कि हाँ इसके साथ दो लड़के और थे और यहाँ पे रात, यहाँ पे ये मतलब डूबा था, वो वहीं से निकाल के ले आता है। फिर हमारी उनसे उतनी खास बात नहीं होती है क्योंकि उस वक्त हमें समझ में नहीं आ रहा होता है हम करें क्या। तब हम उसको Police उसके बाद क्या कार्रवाई करती है, दो दिन तक तो मेरे भाई का फ़ोन कुछ का पता ही नहीं है, आज तक पर नहीं पता है कि उसका फ़ोन कहाँ है, रिकॉर्डिंग का भी नहीं पता चलता है। और ऊपर से ये जो मेरा ये शमसुल हक है, उसका बेटा है, ये लोग अपना आराम से ऐश करता है। जो आरोपी है वो अपना घूम रहा है, खुलेआम घूम रहा है,
Wajirabad के डीसीपी थ्री इस मामले की जांच कर रहे हैं, लेकिन पीड़ित परिवार का कहना है कि Police ना तो मुकदमा दर्ज कर रही है, ना कोई कार्रवाई कर रही है। यहां तक कि आरोपी परिवार लगातार पीड़ितों को डरा धमका रहा है, लेकिन Police भी जैसे चुप्पी साधे हुए है।
ना हमारा मुकदमा दर्ज कर रहे हैं, ना कुछ हो रही है, ना कोई कार्रवाई हो रही है ठीक से। तीन चार दिन तक तो ये केस ऐसे ढीला पड़ा रहा कि जो आरोपी है उसके माँ बाप यहाँ पे आके लड़ते हैं, झगड़ते हैं, मेरे पापा को धक्का तक देते हैं, धमकी दे के जाते हैं कि सबको एक एक को देख लूँगा जब तक उनके बेटे की पहचान नहीं होती है। जब चश्मदीद गवाह को मैं ढूंढ कर लाती हूँ, Police कोई हेल्प नहीं करती है। जब मैं ढूंढ कर लाती हूँ, जब वो लड़का पहचान लेता है कि हाँ यही लड़का था जो उस वक्त उसके एक हाथ की दूरी पर था, चाहता तो उसको बचा सकता था पर उसने नहीं बचाया और छोड़कर भाग गया। हम चिल्लाते रहे कि इसके घर पे जाके बता देना, तो लड़का बोला ठीक है हम घर पे जाके बता देंगे, और वो घर पर भी आके नहीं बताता है। इससे इतना तो स्पष्ट है कि हाँ वो चाहता था मारना।
तो अभी आरोपी
तीन चार दिन तक उसने Police वाले को घुमाते रहा कि हाँ हमने नहीं किया, हमने नहीं किया। जब चश्मदीद गवाह बता दिया कि हाँ यही लड़का है, उस दिन पहचाना। मतलब ये Police वाले भी नहीं निकलवा पा रहे हैं कि वो लड़का उसके साथ था कि नहीं था।
हाँ तो अभी क्या वो जो आरोपी है
ये सच्चाई अगर वो नहीं निकलवाएँगे तो कौन निकलवाएगा? सब लोग मुँह बंद करके बैठे हुए हैं, क्यों?
तो ये अभी अभी जो आरोपी है वो फरार चल रहा है क्या?
आरोपी अपने आराम से घूम रहे हैं, उन पर कोई दबाव नहीं है। वो सिर्फ सिर्फ ये कहते हैं कि मैं गोताखोर को बुला देता हूँ, मैं ये चश्मदीद गवाह को बुला देता हूँ, मैं फेस टू फेस करवा देता हूँ, आपके जो पूरे शक है उससे क्लियर करा दूंगी।
फैज फैज और दानिश जो है सारे
सीसीटीवी फुटेज में नजर आ रहे जो लड़के बाइक से विष्णु को साथ लेकर गए थे, उन्हीं पर उसकी हत्या का आरोप पीड़ित परिवार लगा रहा है। लेकिन परिवार का कहना है कि Police मामला रफा दफा करने के चक्कर में लगी है, जबकि मामला शीशे की तरह साफ है।
क्या है, साफ तो बोल दिया चश्मदीद गवाह ने कि हाँ वो लड़का चाहता तो उसे बचा सकता था, पर उसने नहीं बचाया, वो छोड़कर भाग गया। मान लिया वो छोड़कर भाग गया डर के, घर पे तो आके बताता। उस दिन रात को भी वो नहीं बताता है, पाँच बजे डूबता है, दस बजे तक हम उससे पूछते हैं, मिन्नतें करते हैं, नहीं बताता है। अगले चार दिन तक पूछते हैं कि मैं, वो हमें खाने की कोशिश करता है कि नहीं, मैं, हमने तो उसको अपने दूसरे दोस्त के साथ छोड़ दिया था, मैं वहीं पे तभी आधे रास्ते से वापस आ गया था। पहले से ही वो बहुत झूठ पे झूठ बोले जा रहा था।
क्या के, केस को रफा दफा करने की कुछ ऐसी कोशिश हो रही है क्या कि
बिल्कुल रफा दफा करने की कोशिश नहीं, बिल्कुल कर दी गई है। ये जो शमसुल हक है, ये जहाँ पे मेरे भाई का पोस्टमार्टम हुआ था, वहाँ पे भी जाके ये वहाँ के डॉक्टरों से जहाँ पे रजिस्ट्रेशन होता है वहाँ पे जाके कुछ कुछ इतनी देर तक बात करता है, समझ में नहीं आता है।
पॉलिटिकल अप्रोच लगा रहा है।
ये सारा मामला पलट दिया गया है।
कोई पॉलिटिकल अप्रोच भी लगा रहे हैं क्या वो सब?
उनके पास पॉलिटिकल अप्रोच है, उनके पास फाइनेंशियल है, वो बहुत स्ट्रांग है फाइनेंशियल, इसलिए वो सब कुछ कर रहे हैं।
धमकी भी दी जा रही है
धमकी तो दी गई है साफ साफ जी, बिल्कुल घर पे आके।
घर पे आके।
पीड़ित परिवार ने आरोपी शमशुल हक पर मारपीट का आरोप लगाया है।
शमशुल हक ने पापा के नाम का मार दिया, उसको निकाल दिया।
मृतक के पिता ने चोट के निशान दिखाते हुए कहा कि जब चश्मदीदों ने शमसूल हक के बेटे की पहचान की तो उसने मारपीट शुरू कर दी।
जहाँ पे Police वाले भी खड़े थे, उस लोगों ने भरी सभा में इन पे हमला।
तीन चार आदमी आए, जब वो आया बताने के लिए कि यही लड़के हैं तो जो है हो गया खुलासा। उसके बाद में जो है दोनों लड़के को बचाने के लिए वो जो है शमसुल हक उल्टा सीधा बोलने लगे सबको और सबको डांटने लगे कि तुम डीएम है, एसडीएम है, क्या है तो लोग। उसके बाद थोड़े देर के बाद में शमसुल हक उठ के धड़ाक दे मेरे पे ऐसे कुर्सी पे बैठा हुआ था ऐसे करके, और के ये दहिना इधर बैठा था, दहिना हाथ से यहाँ पर लगा, ये भी छिला गया था जरा सा। हाँ, मैं तो गिर गया था बिल्कुल, वो हो गया था, गला बैठ गया था।
अब हो गया।
मृतक छात्र की बहन ने इस मामले में एक और किरदार के बारे में बताया और कहा कि जायद और फैज के साथ उनके मामा का लड़का भी आया था, जो वारदात के दिन ही आया था और उसी दिन अजमेर लौट गया, लेकिन इसके बावजूद Police उससे कुछ भी पूछताछ नहीं कर रही है।
Instagram पे जब भाई ने मैसेज किया, उससे काफ़ी समय पहले तक उन लोगों को, लड़की के परिवार वालों को ये पता था कि हाँ मैसेज किया या कुछ भी किया, तो उन्हें आके बोलना चाहिए था घर पे, और उन्होंने बोला नहीं। और जब मैं शोर मचाने जाती हूँ तो वो कहते हैं कि बेटी ये बात किसी को बोलना मत, मत वरना मेरी बेटी की बहुत बेइज्जती होगी, बहुत बेइज्जती होगी। आप जब छः सात महीने बाद ये कांड हो जाता है तो वो उसी लड़की का पिता जिसको मैसेज भेजा था, उसी लड़की का पिता खुद वही मैसेज और वही बात सबको गली में बता रहे होते हैं कि हाँ ये देखो विष्णु ने हमारे बेटी को छेड़ा था या ये मैसेज भेजा था, वही बात। इससे क्या स्पष्ट होता है? और उसी दिन हमारे पास आके कहता है कि नहीं नहीं विष्णु बहुत अच्छा है, लड़का है, ये है, बहुत सहानुभूति जगाता है। दोगला तो यहीं पे दिख रहा है कि कौन है कौन नहीं है, फिर भी Police कुछ नहीं कर रही है, उनको हल्के में लेके छोड़ दे रही है।
छोटू की बहन को मैसेज किया तो ये दोनों भाइयों की एंट्री क्यों क्यों हो गई?
ये छोटू के बहन को मैसेज किया गया था, पर छोटू से जब लड़ाई हो गई तो मेरा भाई उसके साथ नहीं जाना ना। जो जैद फैज है वो इनके हथियार है, मतलब उनका इस्तेमाल किया गया है उनको, हाँ उनको बीच में रख के ही दोस्ती करवाई गई है। फिर ये उस दिन गए हैं ये लोग।
सीसीटीवी फुटेज में ले जाते हुए दिखा है क्या?
सीसीटीवी फुटेज में साफ दिख रहा है कि घर के बाहर से ले जा रहे हैं। उस दिन इनके जैद फैज का एक मामा का लड़का भी आया था जो अभी तक फरार है। वो उसी दिन आता है और उसी दिन निकल जाता है यहाँ से अजमेर के लिए। उसका कुछ नहीं पता है, ना Police उससे पूछताछ कर रही है। ये पता नहीं कैसी पूछताछ हो रही है Police वालों की, मुझे समझ में नहीं आ रहा।
Vishnu Yadav की मौत के मामले में जिस तरह से पीड़ित परिवार ने एक के बाद एक खुलासे किए हैं, उससे आप भी समझ सकते हैं कि ये मामला कितना गंभीर है। भले कहा जा रहा है कि विष्णु की मौत यमुना नदी में डूबने से हुई, लेकिन परिवार ने जिस तरह से मामले के बारे में परत दर परत पूरी बातें बताई हैं, उससे लग रहा है कि कहीं ना कहीं ये मामला Instagram पर हाई या Hello से तो नहीं जुड़ा हुआ। फिलहाल इस मामले में Police जांच कर रही है। अब देखना यह है कि जांच किस अंजाम तक पहुंचती है। Wajirabad से कैमरामैन अनिवेश के साथ सौरभ श्रीवास्तव की रिपोर्ट।